हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर्धो 24-7 पर तो आज हमारी इजी एकनॉमिक सीरीज का लेक्षियर नमर 23 है और आज मैं बहुत दिनों बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है बेच में कुछ एक्जाम की वेश से मैं बुजी हो ग कभी कभार वंड़े ओंड से नहीं सी आपगे काफ़ी इंपॉडिंटं टोपिक आपका यह बन्ता है कि इसिअ Embano undergrad करते हैं इसिद्र मां लोग को किया पढ़ना है और क्या क्या नहीं पढ़ना है सबसे पहले मुने को पढ़ने से पहले हम लोगो यहाँ पे Pac डिसंग looks करने के बदले समान जब exchange किया जाता है तो उसी exchange को क्या बोलते हैं यहाँ पर हम barter system of exchange कहते हैं, जिसको की हम CC economy भी बोलते हैं, और CC economy क्या कहलाती है, CC economy आपकी commodity to commodity means commodity के बदले में commodity यहाँ पर होगी, उसी को हम लोग यहाँ पर CC economy भी कहते हैं, तो वहीं है हमारा यहाँ पर barter system क्या लिखाव है, direct exchange of goods without use of money is called barter system of exchange यानि कि goods का exchange तो हो रहा है, बट money का involvement यहाँ पर नहीं है, जब money का involvement यहाँ पर खतम हो जाता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, barter system of exchange कहते हैं, ओके तो देखें, यहाँ पर barter system of exchange वही होता है आपका, direct exchange of good without the use of money, is called barter system of exchange, अब कहोगे सर, आज की टाइम में money है क्यों आया, क्योंकि कुछ ना कुछ हमने इसमें दिक्कते फेस की होंगी जब कुछ ना कुछ दिक्कते फेस की हैं तो इसी को हम लोग यहाँ पर बोलेंगे, क्या क्या drawbacks हम लोगों को barter system में देखने को मिले, उसी को हम बोलते हैं यहाँ पर देखें, drawbacks पढ़ेंगे सबसे पहले, क्या क्या देखने को मिला, पहला drawback है lack of double coincidence of wants lack of double coincidence of wants का मतलब होता है कि हमारे पास दो parties है, दो parties के पास जो भी समान है, वो एक दूसरे की need होनी चाहिए, और example, एक person X है, उसके पास है wheat और person Y है, उसके पास है rice तो X को rice की जरूरत हो और Y को wheat के जरूरत हो, तभी यह transaction आपकी possible होगी, यानि कि हमारे पास जो समान है, वो एक दूसरे की need होना बहुत जरूरी है अगर हम मेरे को सामने वाले की समान की need है, बट सामने वाले को मेरे समान की need नहीं है, तो यह transaction हमारी यहां पर successful नहीं होगी, और ऐसे person को ढूड़ना barter system के era में काफी मुंकिन, काफी मुश्किल होता था, उसी को बोलते हैं यहां पर lack of double coincidence of wants, double coincidence of wants का मिलना यहां पर बहुत मुश्किल होता था, जिससे की पहला feature आपका यहां पर fail हो जाता है, यहीं है आपका पहला drawback जिसको बोलते हैं, but lack of double coincidence of wants, next we have absence of common measure of value, absence of common measure of value का मतले भी कि यहां पर common measure, for example, एक person है ram, या x ले लो, एक person है x और एक person है y, अब x के पास wheat है, और y के पास क्या है, horse है, अब x को horse चाहिए, और y को wheat चाहिए, transaction तो पूरी हो जाएगी, but क्या यह एक fair transaction हुई, obviously नहीं, क्योंकि हमें पता है कि हमारे पास अगर 5 kg rice है, या 5 kg wheat हो, सामने वाले की पास एक horse है, तो obvious ही बात है, horse हो हमें दे देगा, बट उसको बहुत बड़ा loss होगी है न, इस जगा पर, तो एक common unit हमारे पास नहीं है यहां पर, कि हम कितने rice के बदले, कितने wheat के बदले, कितने wheat के बदले, तो वही चीज है कि हमारे पास एक common unit यहां पर नहीं थी measure करने के लिए, next, difficult to store value, चीजों को store करके रखना, जो भी basically आपकी perishable items होती थी, जिनकी shelf life काफी कम होती थी, जल्दी खराब होती थी, उसको store करके कैसे रखके, तो इसे vegetables हो गए, आपके fruits हो गए, perishable items हो गए, उनको store स्टोर करके लंबे time तक नहीं रख सकती थी, और उस time पर नहीं होती थी, तो इसी लिए third drawback था, आपका difficult to store value, उसको store करके रखना, काफी loss हो गाता था, पांस सब्लों टमाटर स्टोर करके रखे, पनाचला, एक महने बाद पनाचला, सीपोसरी 50 kg बचे, साढ़े त्यार सब लोगो सड़ गए, खराब हो गए, आप क्या करेंगे उस सीच का, तो भई यह, next, lack of standard for deferred payment, deferred payment क्या होता है, deferred payment का मतलब होता है, future payment, future में आपको भी payment करनी है, तो यहाँ पे आप payment करनी काफी मुश्किल होती थी, क्योंकि देखो, अगर मालू मैंने किसी से 5 kg चावल उधा लिए, तो बदले मुझे उसको 7-8 kg चावल देना पड़ेगा, 3 kg चावल ऐजा इंटरस्ट यहाँ पे पे करना पड़ेगा, बट हो सकता है, कि मैंने जब उससे चावल उधार में लिए हूँ, तब वो चावल की quality बहुत अच्छी हो, बट जब मैं उससे पे करना तो चाव पीचर बनके निकले ली, आइए देखते हैं आगे, अब बात करेंगे money की, money क्या है, anything which is generally acceptable by the people in exchange for goods and services, कोई भी चीज जो goods and services को exchange करने के लिए acceptable हो जाए by the people, people उस आसानी से accept कर ले, medium of exchange में काम आजाए, store of value में काम आजाए, standard for deferred payment में काम आजाए, उसी को हम क्या बोलते है money कहते है, देखे कैसे, medium of exchange, money को use कर सकते है medium of exchange में, इसे अच्चेंज कर सकते है, money होगा अजाए, कोई बचीज आसानी से यहाँ पर purchase कर सकते है, measure of value, easily आप उसको क्या गर सकते हो, measure कर सकते हो, किसी बचीज को money में measure कर सकते हो, मेरे पास ये marker है, मेरा ये specs है, मेरा ये mic है, क किसी को money में easily measure यहाँ पर कर सकते हो, okay, next, store of value, इसको easily store करके भी आप रख सकते हो, कही भी store करके रख लो, गदे में, तकिये में, bank account में, दिवारो में चुनवा दो, है ना, जोग सपाट, next, standard for deferred payment, deferred payment, यानि कि future payment भी आप easily यहाँ पर अच्छे से कर सकते हो, किसी मालो, पे गर होगे, एक लाग, दस हजार, एक लाग, दस हजार दो, अब आम से pay कर दो, वही है कि आप असानी से principal plus rent amount, interest amount आप यहाँ पर pay कर सकते हो, यही है बच्छा, आपका क्या, functions of money, okay, अब बात करते है, types of money, types of money, बच्छा, क्या क्या है, सबसे पहला आता है, आपका fiat money, fiat money, वो money होता है, जो government के आदेश पे चलता है, government ने आदेश दिया, तो fiat money चलेगा, government ने आदेश दे दिया, विया fiat money बन, तो बन, इसे जो government से बोला, इसे आपको पता होगा, demonization, हमारी मोदी जी ने कहा था, honorable prime minister जी ने कहा था, art number 2016 को, भाई यह और बहनो, आज रातरी, 12 बजे से 500 और 1000 के नोट रदी समान हो जाएंगे, यानि कि जिनकी value कुछ घंटों पहले 500,000 रुपे थी, अब कुछ घंटों बादी हो, just like a piece of paper, how, तो उसी को बोलते है, fiat money, जो government के आदेश पे चलेगी, government ने बोला, government ने इसको बोल देना, कि यह market 10 रुपे माना जाएगा, तो 10 रुपे इसको ट्रीड किया जाएगा, यहां पर तो गौर्मेंट ने बोल दिया, ठीक है, तो भई होती है, fiat money, next बच्चा, fiduciary money, fiduciary money क्या होगी, जो आपके trust पे चलती है, जो आपके trust पे चलती है, जो गौर्मेंट इशू नहीं करता, यहां पे खुद के trust पे चलत फुल बॉल्ड मनी होती है, जिसका आपका money value और commodity value क्या हो, equal होता हो, अब money value और commodity value क्या होती है, money value होती है, कि कोई currency है, उस पे जो value inscribed होती है, यह से coin हो गया, 5 रुपे, 10 रुपे, 50 कनोट हो गया, 50 रुपे दिख रहा है न, यह उसकी money value है, commodity value क्योती होती है, उसको बनान बनाने में कितना खर्चा आ रहा है, तो बनाने को जो खर्चा आता है, वो झाम झाम झाल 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 झाल